तो स्टोक बल्प्स के साथ स्पेडोमेटर कुछ ऐसे दिख रहा था और LED बल्प्स के साथ कुछ ऐसे दिख रहा है ही गाईज और विलकम टो दो चैनल मैं निम इस जीत और इस वीडियो में आपको बताने वाला है कि कैसे आपनी बाइट के स्टोक बल्प्स को LED में कनवर्ट कर सकते हैं नाव हम सबको पताए कि जो नोर्मल बाइक होती हैं उनके अंदर स्पेडोमिटर में येलो कलर के हैलोजन बल्प साते हैं ये बल्प स्पेडोमिटर को येलोईश टाइप का लुक देते हैं तो ये तीन मेजर रिजन्स हैं जिसके वज़े से हमें अपने हीलोजन को LED में चान्वर्ट करना चाहिए तो इन बल्प्स करने के लिए हमें स्पीडर मेटर के पीछे के पार्ट को अधसे सकाना पड़ेगा इसके लिए हमें अधे को खूलना पड़ेगा तो लाइट को निकारले के बाद मटगार्ड के ओपर एक क्लीन कपड़ा रख दें और उसके ओपर लाइट को प्लेस कर दें जस्ट लाइट उसके बाद मेटर की प्लेट के नीचे तीन तेन-धवल मेटर के निचेंगी इन में से दो नट्ध में वाशर है इस नट में वाशर निएक लैम आप है हमें तीन ओ नफीन अप कोरोने है cash 1 व्यूध रख और यजप मोछजा है कि उसके बाद मेटर की स्पीड सेंसर दो कि के देट मज गिलाएट इगनिशन की को निकाल के एक कपड़ा वाइट के हैंडल बार पर रखना है और फिर मीटर को उठा के इस कपड़े के ऊपर उठा करके रखना है just like that मीटर की वाइरिंग को डिसकनेक्ट करने की कोई जुरूरत नहीं है मीटर का वाइर इतना लंबा होता है कि मीटर को टिल्ट करके रख सकते हैं तो अब हमें इस कवर को खोलना है कुछ मीटर में कवर नहीं आता है तो आप उनके बल्ब के सोकेट को डारेक्ली एक्सेस कर सकते हैं अलिसमेटर में इस कवर को अठाने के लिए है कि तो कवर ज़ाने के बाद मिटर के सारे सोकेटस नेकारे है इन में यह जो ब्लेक करिते की नॉटस दिखने हैं यह सारे बरब के जोकेट हमें इन में से बल्प निकालना है और उसको LD से रिप्लेस करना है लेकिन ये बल्प रिप्लेस करने से पहले एक चीज में आपको बता देना चाहता हूं कि अगर आपकी बाइक में अगर आपकी बाइक करने के लिए मैं पहले वीडियो बना चुका हूं उसका लिंक में आई बटन में दे दूँगा आप वो वीडियो देख लें स्पीडोमिडी की लाइटS को AC से DC में कंवर्ट कर लीजे उसके बाद आपको LED बल्प इंस्टोल करने अगर आप AC कनेक्शन में LED बल्प इंस्टोल कर देंगे तो फोड़ी तेर जलके फ्यूज हो जाएगे और आपको फिर से हैलोजन बल्प ही लगाने पडेंगे तो अभ तो्भ से पहले, मैं इस को को निकालता हम eternity कुकrooms इस सोकेट को निलिखाई दोजाब हुआ इस मैंगाला है और लिखा bean लगान लगाना है और इस कनिक्टर को सोकेट मैं वापैस लिखाने से पहले आप चेक करें कि LED bulb चल रहा है, बिकोज जो halogen bulbs होते हैं, पोजिटिव या नेगेटिव नहीं होता है, वो दोनों साइड चलते हैं, लेकिन LED bulbs पोजिटिव और नेगेटिव पर डिपेंड करते हैं, तो आप इंगिनिशन में चागर डाल कर ओन कर लें, अगर यह बल्ब नहीं जलता है, तो मु फिर से उसके सारे सोकेट्स लगाएं, और उसके बाद ही इन LED बल्ब्स को इंस्टोल करें, अदरवाइस आप सब कुछ फिट कर देंगे, उसके बाद आपके बल्ब्स नीचलेंगे, तो आपको प्रोब्लम होगी, तो एक बल्ब लग गया है, अब मैं इसको वापस लगा देता हूँ, और ऐसे वन बाई वन करके मझे सारे बल्ब्स चेंज करने हैं, यह नूटल इंडिकेटर का बल्ब है, इसके अंदर में यह वाले LED बल्ब्स नहीं लगा रहा हूँ, क्योंकि यह बहुत जादा ब्राइट है, और नूटल इंडिकेटर में अच्छे नहीं लग करते हैं, यह तभी जलता है, इसका जो रिफ्लेक्टर वो ब्ल्यू कलर का है, इसमें वाइट बल्ब डालने पर थोड़ा अजीब लुका रहा है, तो इसलिए मैं ब्ल्यू बल्ब यूज कर रहा हूँ, अभी मैंने पास लाइक डॉन करके देखा है, बल्ब नहीं जलता है तो मुझे इसको निकाल के दूसरी साइड लगाना पड़ेगा, अभी यह जलता है, तो नुट्रल इंडिकेटर, हाइवीम इंडिकेटर और इंडिकेटर सिंबल वाले बल्ब जो है, इनके सोकेट्स के आगे रिफ्लेक्टिव विंडो लगी है, तो उसमें एलेडी बल्ब इंस्टोल करने में, दिखने में कोई ज्यादा डिफ्रेंस नहीं आएगा, लेकिन हैलोजन ज्यादा पाउर कंजूम करते हैं, तो उसकी वज़े से हम इनको एलेडी में चेंज करेंगे, तो इस बल्ब को निकाला है, एलेडी को लगाना है, और इसको चेक करने के लिए, ज जब आगे वाले इंटिकेटर्स लगा देंगे, तो इस फिर से बल्ब को निकालना है, एलेडी बल्ब को लगाना है, इस साइड वाला इंटिकेटर्स और यह जल गया, तो बस इसको भी वापस लगाना है, तो बस इसको भी वापस लगाना है, तो जो चीज जैसे निकाली तो अभी मैं सब कुछ जल्दी से असेंबल कर लेता हूँ So all right guys, अभी सब कुछ असेंबल कर दिया है, अभी देखते हैं कि सारी lights properly काम कर रही हैं, नहीं कर दिया है यह neutral की light properly काम कर दिया है, high view indicator भी properly काम कर दिया है, indicator symbols की LEDs भी properly काम कर दिया है अब बारियातिया इलुमिनेशन लेडीज की तो भी मैं लाइट सॉप कर देता हूँ उससे थोड़ा बेटर व्यू आएगा एज यूगन सी इलुमिनेशन लेडीज भी प्रोपली काम कर रही है कैमरा इसके साथ जस्टिस कर रहा है उसका तो मैं कुछ कह नहीं सकता लेकिन परस्नली देखने पर ये हैलोजन से 10 ताइंस बेटर बिख रहा है कैमरा रहा है